नई वीडियो का नौटिफिकेशन आपको मिल सकें इसा शांदर आपको रिजर्ट दिखाएंगे कि आप चौंग जाएंगे प्लीच क्लाश तक आपने असा दरीका कभी नहीं देखा चीदों कि अजी सबसे तहले हैं जो भी आप प्लीच क्रीम इस्तमाल कर रहे हैं उसके अंदर का पाउदर ये इस वर्फिर जोगो निका लीजिए अब यहां पर दो चीज़े नौट करने वाली है कि अगर आप इस अपने चेरे पर अप्लाई कर रहे हैं तो आप सिर्फ आदा टी स्पून पाउदर लेंगी यानि कि इतना साथ और अगर आप अपने हाथ पाउपर एप्लाई करने जा रहे हैं तो आप पूरा पैकेटिस में शामिल कर सकती हैं डरने की बात नहीं है कि यहां आपको हाथ पे करके दिखाने वाली हो तो वो पूरा पैकेटिस में शामिल करूए अब एक पाकिट पिल्ज पे हम शामिल करेंगे डेर चमच कच्चा दूद इनकेस आपके पास कच्चा दूद नहीं है तो आप गवारी किया हुआ भी स्थमाले दिस सकते हैं कुल्ट अक्शन की बात नहीं है यहां हम दोनों चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से फिक्स करेंगे ताथी यक्जा होते यक्जा करतेने के बाद जो नेक्स टाप है हमारा उसमें हम इसमें मिलाएंगे विटामिट एका क्याप्सल यहां चुके हमारा स्प्रीच पे यह बेन इंड्रीडेट है इसको आप लिए नहीं कर सकते इसके यह आपको लास्पी इस्तमाल करना है बहुत अचानी से यह आपको मैडिकल स्टोर से मिल जाएंगे यह कैप्सल विटामिट एका इसमें हम शामिल करतेगे अब इन तमाम चीजों को अच्छी तरह से मिक्स करने जब तक में आप मिक्स करूँगी आप तमाम फ्रेंड से रिवर्स्ट करूँगी कि चलो जिसे परे चैनल को सुब्स्ट्राइब कर लीजिए और बाल आइकान को दबाना मत बूलिएगा ऐसा नहीं वीडियो अप्लोड हो चुक्यों और आप लग मैसेज नहीं पॉप्चिंग अब इन तमाम चीजों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेने के बाद हम इसमें फाइनले मिलाएंगे ब्लीच क्रीम इस मिक्स के अंदर आप पूरा पैपेट की पीज क्रीम कर शामित कर दीजे पहले हमने जो ब्लीच की जितनी भी आप लोगों को ट्रिक्स बताई है उसको आप लोगों ने बहुत ज्यादा लाइक किया है शेयर किया है अपने दोस्तों के साथ और उन्होंने आपने रिजल्ट हमारे साथ विग बैक्स में शेयर किये हैं और नहीं तो आप देखेंगे कि जब आपने लास्ट फ्रीच के अंदर धून मिलाया था तो वो फाम की शकल में नहीं आई यहां भी फाम की शकल में नहीं आई तो अब हम इसको भी लाएंगे मैद अगर आप मैदा नहीं मिलाना चाहते हैं तो आप गर्दुप का आटा मिला लीजिए फीट का ठीक हो गजी अब जब मैं इसको मिक्स करूंगे और फिर आप इसको एक सेकिट के लिए ठोड़ेंगे तो यह फाम की शकल में लेकिन इसमें हमें वो फाम की शकल में चाहिए त अब आप इसको जितना भी मिक्स करते जाएंगे यह फाम की सकल में लेकिन यह फाम इस तरह का नहीं है कि इसको अप्लाई करना हुश्किल हो यह बहुत गाड़ी और प्यारी सिंक्रीन बन गही है इसको अप्लाई करते ही आप देखिएगा यह बिल्कुल जागी तरह नहीं है बहुत जारी सिंक्रीन बन गहीं है इसको अप्लाई करते ही आपको रिज़री बहुत अच्छा मिलेगा यहां हमारा मकसद इसको पॉंप की शकल में लाना नहीं है जबके हमारा मकसद था कि तुमाम इंग्रीडेट अच्छी तुरा से यक्ट्वा हो जाए ठीक हो गया अब मैं इसे अपने हाथ पर अप्लाई करने जा रही हूँ आपने अगर चेहरे पर अप्लाई करना है तो से मेठट के साथ आप प्लीज का पाउडर या इंग्वाल पर जो है वो लेंगे सिरफ आप अप्लाई को यहां मैंने पूरा पैकेट्ट शामल किया आप इसे चेहरे पर अप्लाई करने यह हर तरह की स्कीन को सूद करेगा आप को छें मेरे यहां पे कट है तो आप इस चिसव नहीं करें अचाए आप की तैप की भी सकीन है आप उसके अप उसने पिल्ज शामिल नहीं करें जागष गो प्रॉट्ट कर सकते हैं, तरल अपने फेस्टों पर या एnd्ट्म पर जहांप अप इसके अप्लाई कर रहे है अप्लाइ करने के बाद आपने इसको 25 किनट छोट और अगर आपने चेहरे पर अप्लाइ किया आप सुर्फ 20 मिनट देंगे इसको और अगर आपने हाथ पाँ पर ये जर्दन पर चारी है तो आप इसको 25 असानी से दे सकते हैं टाइम कोई गबराने की सुख़़ए अपने अभी तक हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया तो इसे सबस्क्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताके हर आने वाली नई वीडियो का नौटिफिकेशन आपको मिल सके इतनी मैना से दुरियो बनाई है एक लाइप तो बनता है न और दूसरा यह कि आप हमें इतनी बड़ी दुनिया में दुवारा कैसे भानेंगे तो इसका हल यह है कि आप हमारे सेनल को सबस्क्राइब कर लीजिए और इस बाई के आइकन को प्रिक कर लीजिए इस तरह हमारे आने वाली तमान वीडियो आप तक